Hello everyone, welcome on my channel. इस वीडियो में हम 351 से लेके 360 तक के idioms and phrases करेंगे और ये इस सीरीज का छत्तीसवां वीडियो है और इससे पहले मैंने 35 वीडियो डाल दिए हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके उसे देख सकते हैं। तो बिना देर के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और तीन सौ इक्यावन नंबर क्वेश्चन हम देखते हैं। To show the cloven hoof. To show the cloven hoof का मतलब होता है टू शो विकेडनेस, यानी कि दुष्टता का परिचय देना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, he conspired against his friend and thus show the cloven hoof. एक बंदा है जिसने अपने दोस्त के अगेंस्ट ही कंस्पायर किया, यानी कि षड्यंत्र किया और इसने दुष्टता का परिचय दिया है। तो इससे कनेक्ट करके इसको ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं to carry coals to Newcastle. इसका मतलब होता है to take goods to a place where they are already plentiful, यानी कि कुछ ऐसा सामान को ऐसी जगह पे ले जाना जहाँ पे ऑलरेडी उसकी भरपूर मात्रा है, तो उसी को हम कहते हैं carry coals to Newcastle. तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, offering loans to a rich man is like carrying coals to Newcastle. एक अमीर आदमी को आप लोन का अगर ऑफर देंगे तो उसके लिए क्या है, वो carrying coal to Newcastle है, यानी कि उसके पास ऑलरेडी इतना ज़्यादा पैसा है कि उसे लोन की ज़रूरत नहीं है। तो इसे कनेक्ट करके इसको ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं to heap coals of fire on somebody head. इसका मतलब होता है to repay evil with good in order to make the other party repent, यानी कि कोई अगर आपके साथ बुरा कर रहा है तब भी आप उसके साथ अच्छा कीजिए ताकि अगले को ये पछतावा हो कि मैंने जो किया है वो गलत किया है। तो उसी को हम बोलते हैं to heap coals of fire on somebody head. तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, Mohan abused his wife but she respected him, thus she heaped coals of fire on his head. Mohan ने अपनी वाइफ को गाली दिया लेकिन उसने उसका रिस्पेक्ट किया, तो इससे क्या हुआ, मोहन को काफी पछतावा हुआ बाद में। तो इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं to hand oblique drag over the coal. इसका मतलब होता है टू रेप्रीमांड या टू स्कोल्ड, यानी कि डांटना या फटकारना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, Rohan was dragged over the coals for teasing a girl of his class. Rohan को काफी डांटा फटकारा गया क्योंकि उसने अपने क्लास की एक लड़की को परेशान किया था। तो इससे कनेक्ट करके इसे ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं to turn one's coat. To turn one's coat का मतलब होता है टू चेंज वंस पार्टी, अपना पार्टी चेंज कर लेना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, many a political leader turns his coat for his political and personal benefit. आजकल आपने देखा हुआ है ट्रेंड बन चुका है कि पॉलिटिकल लीडर्स जो हैं वो अपना पार्टी चेंज करते हैं ताकि उन्हें कुछ फायदा मिल सके। तो इसे कनेक्ट करके आप इसे ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं to coax fire to light. इसका मतलब होता है to get one's work done by coaxing, यानी किसी से अपना काम फुसलाकर करवाना। कोसिंग का मतलब होता है फुसलाकर।
तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, cunning persons coax fire to light. जो कनिंग पर्सन होते हैं, धूर्त आदमी, वो अपना काम फुसलाकर किसी से करवा लेते हैं। तो इसे कनेक्ट करके ध्यान रखिएगा। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख पा रहे हैं, ये भाई साहब इसको फुसला रहे हैं। अगला हम देखते हैं to clear the cobwebs away. इसका मतलब होता है to make mind clear of old thoughts, यानी पुराने विचार जो आपके मन में हैं उसको क्लियर कर देना और नई शुरुआत करना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, both of them should clear the cobwebs away and become friend, यानी कि इन दोनों को जो पुराने ख्यालात इनके मन में थे, कुछ भी जो गलत हुआ था उसको लेके उसको इनको क्लियर कर देना चाहिए और अब इन्हें फ्रेंड हो जाना चाहिए। तो इससे कनेक्ट करके इसको ध्यान रखिएगा। अगला हम देखते हैं cock of the walk. Cock of the walk का मतलब होता है the leader in a group. किसी भी ग्रुप का जो लीडर होता है उसी को बोलते हैं कॉक ऑफ द वॉक। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, this old man is the cock of the walk in this village. इस गांव में ये जो बूढ़ा आदमी है ये जो है पूरे ग्रुप का लीडर है, यानी पूरे गांव का ये लीडर है। अगला हम देखते हैं a cock and bull story. A cock and bull story का मतलब होता है एन इनक्रेडिबल स्टोरी और इमेजिनरी स्टोरी, एक अविश्वसनीय स्टोरी या एक काल्पनिक जो है कहानी हम कह सकते हैं। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, he told us some cock and bull story about having lost all his money. उसने जो है एक कॉक एंड बुल स्टोरी बताया, यानी एक काल्पनिक कहानी बताया कि कैसे उसके सारे पैसे जो हैं वो लॉस्ट हो गए। अगला हम देखते हैं to cock one size. To cock one size का मतलब होता है टू विंक, यानी कि आंख मारना। तो सेंटेंस में इसका यूज देखिए, Priya Varrier become famous by cocking her eyes. ये प्रिया वैरियर है, ये फेमस हुई थी अपने आंख मारने की वजह से। तो इससे कनेक्ट करके इसको ध्यान रखिएगा। तो होप आपको ये 10 IDIOMS AND PHRASES समझ में आ गए होंगे और आपको याद भी हो गए होंगे। और अभी तक हमने 360 IDIOMS AND PHRASES कर लिए हैं। और अगर आपने पीछे के वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप उसे मेरे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो ये सीरीज कंटिन्यू रहेगी, सो वीडियो के साथ बने रहिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो please like, share and subscribe to my channel. Thank you.